Hello friends, welcome to back my youtube channel flavour ka Funda. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने चल रहे हैं आंवले की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी, बहुत ही यूनिक सी रेसिपी है। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ मैंने आंवले को धुल के उसके बाद अच्छे से पोंछ के ले लिया है। और यहाँ पे देख रहे हैं ये आंवला है, ये जो ऊपर की साइड है ना अच्छे से नहीं जो है सूखता, तो इसको मैंने ना इस साइड को ऊपर रख के धूप में रख दिया था आधे घंटे के लिए, तो ये अच्छे से सूख गया है। तो चलिए आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं। चैनल पे पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे की वीडियो मिलती रहे। तो यहाँ पे गाइस देख रहे हैं मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है। अब इसमें हम तेल ले लेंगे। तो एक कप मैंने तेल ले लिया है, इसे हम गरम कर लेंगे, अच्छे से गरम कर लेंगे। अब उसके बाद ना ये जो मैंने सभी आंवले लिए हैं एक एक करके हम ऐड कर देंगे, जितने हैं सभी को इस तरह से ऐड कर देंगे। और यहाँ पे फिर हम इसे भुनेंगे। गाइस हमें इसे कुक करना है, अच्छे से ये कुक हो जाए तो फिर कुक हो जाएगा, तो फिर ये आसानी से जो इसमें अंदर बीज वगैरह हैं वो निकल जाएंगे। तो इसे हम पलटते हुए सभी तरफ से कुक कर लेंगे। एक बार पलटने के बाद थोड़ी देर छोड़ देंगे तो ये आराम से सभी तरफ से कुक हो जाएगा। अच्छा, ये जो ग्रीन ग्रीन दिखता है आंवला, कुक होने के बाद ये बिल्कुल येलो दिखेगा। और इसकी जो ऊपर से स्किन चमकती रहती है वो थोड़ी सी खुरदरी रफ हो लगेगी, देख सकते हैं इस तरह से। तो ये थोड़ी सी खुरदरी हो गई, एक्चुअली ये कुक हो गया है। यही सब चीज़ें हैं जो बताती हैं कि ये कुक हो गया है, देख सकते हैं पास से। तो देख रहे हैं थोड़ी सी खुरदरी रख रही है ना स्किन ऊपर की, तो ऐसे ही ये कुक हो गया गाइस। अब हम इन सभी को एक थाली प्लेट में निकाल लेंगे। ये कुक हो गई अच्छे से। आप चाहे तो इसे देख भी सकती हैं किसी भी चीज़ से, चाकू वगैरह से देख सकती हैं कुक हो गया कि नहीं। यहाँ पे शायद देख रहे हैं मैं निकाल दिया। तेल भी देखिए थोड़े बहुत कम हुए हैं, बाकी सभी हैं। तो यहाँ पे इसको हम रख देते हैं तब तक ठंडा हो जाए अच्छे से। तो गाइस यहाँ पे मैंने पैन ले लिया है। यहाँ पे मैंने दो चम्मच सौंफ ले ली है और यहाँ पे मैंने जीरा ले लिया है, एक चम्मच मेथी ले ली है, आधा चम्मच। अब इसे भून लेंगे। अच्छा, आप चाहे तो यहाँ पे चार चम्मच धनिया भी ले सकते हैं, धनिया का बीज जो होता है। मेरे पास भुनी हुई धनिया की धनिया की रखी है पीस के, तो मैं नहीं ले रही हूँ। अच्छे से इसे भून लेंगे जब तक इसमें से खुशबू ना आने लगे। उसके बाद मैंने यहाँ दो चम्मच सरसों ले लिया है। तो पीली राई ले सकते हैं आप, पीली सरसों ले सकते हैं या ये ब्लैक वाली दोनों। तो इसे भी थोड़ा सा हल्का सा बस कर लेंगे एक मिनट के लिए, उसके बाद इसे हम ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पे गाइस इसे हम मिक्सर जार में ले लेते हैं। इसे हम अच्छे से पीस लेंगे, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है, हल्का फुल्का बारीक आ, मतलब रहेगा। तो यहाँ पे गाइस यहाँ मैंने मिर्च ले ली है। तो यहाँ मैं मिर्च भी ले रही हूँ। इसे मैंने धुल के आधे घंटे के लिए कॉटन के कपड़े से पोंछ के धूप दिखा दिया था। अब इसकी जो डंडियाँ हैं उसे जो है यहाँ पे मैं निकाल दे रही हूँ और बहुत ही ईजिली हम इसे कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे कैंची वगैरह होती है उससे भी कट कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कैंची बहुत ज़्यादा यूज ना किए रहें, जंग वगैरह ना लगी रहे। तो सही है, आप इस तरह से नाइफ़ के हेल्प से ही कट कर लें। अच्छे से देख रहे हैं इस तरह से ये हो गया है। और यहाँ पे जो कुछ बड़ी दिख रही हैं मिर्चियाँ ना, उन्हें आप चाहे तो बीच से अलग कर सकती हैं, मतलब दो पार्ट अच्छे से कर लेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं तो मैंने यहाँ पे कर लिया। अच्छा, काटते टाइम कुछ जो मिर्च के बीज वगैरह होते हैं ना, वो अलग हो जाते हैं इस तरह से, तो इसे मैं अलग कर दूँगी, इसे नहीं ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने आंवले ले लिए हैं गाइस। जब इसे अच्छे से यहाँ पे कट कर लेंगे, बहुत ही ईजिली सारे जो पिकल्स हैं वो निकल जाते हैं। इसमें जो अलग-अलग पिकल्स मतलब पहले से ही रहता है, दिखता है कि अलग-अलग पिकल्स हैं, तो वहीं से हम ना इस तरह से नाइफ से कर देंगे, निशान लगा देंगे, तो वहीं से आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ पे गाइस इस तरह से सभी हम कर ले रहे हैं। बहुत ही ईजिली गाइस हो जाता है, क्योंकि ये कुक हो गया है ऑयल में अच्छे से, तो ईजिली निकल जाता है। और इस तरह से ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बहुत ही अच्छे से ये हो जाता है। यहाँ पे देख रहे हैं सारे के सारे मैं इसी तरह से निकाल ले रही हूँ। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, ज़रूर से इस तरह से बनाइएगा। और सर्दियों में आंवले वगैरह तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होते हैं बालों के लिए, आँखों के लिए और भी सारी चीज़ें बॉडी की सभी पार्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी ज़रूरी है ये। तो यहाँ पे देख रहे हैं बहुत ही ईजिली सारे के सारे मैंने यहाँ पे निकाल दिए हैं। और चलिए फिर चलते हैं गैस की तरफ। इस तरह से सभी निकल गए हैं। तो यहाँ पे ऑयल को मैंने गर्म होने के रख दिया। जो ऑयल ऑयल बचा था आप चाहे तो और भी ले सकते हैं, तीन चार चम्मच और ले सकते हैं अपने हिसाब से। और यहाँ पे अच्छे से ये गर्म हो गया था, फिर ठंडा करके मैंने इसमें यहाँ पे डाल दी है हींग डाल दी। उसके बाद मैंने यहाँ पे कलौंजी डाल दी है। तो बहुत ही गर्म नहीं था तभी मैंने चीज़ें डाली, इससे जले ना। उसके बाद यहाँ पे मैंने जो मिर्च काटी थी ना वो ऐड कर दिया है। तो जो मिर्च में थोड़ा सा कच्चापन होगा वो ऐसे ही निकल जाएगा। तो थोड़ा छोड़ देंगे पाँच पाँच मिनट के लिए। और यहाँ पे तब तक मसाले ले लेते हैं। तो यहाँ मैंने धनिया पाउडर ले लिया है, जो कि मैंने आपसे बताया था कि मैंने रखा हुआ है पहले से। और यहाँ पे जो मैंने अभी मसाले भुने हुए थे वो सब मैंने यहाँ पे दो चम्मच ले लिया है।
और यहाँ पे मैंने ले लिया है हल्दी आधा चम्मच। यहाँ पे मैंने मिर्च ले ली है, लाल वाली सूखी मिर्च होती है ना, उसे मैंने हल्का सा रोस्ट करके पीस के ले लिया है, तो वो पहले से ही रखा था तो मैंने ले लिया है। और यहाँ पे मसाले मैंने सभी ऐड कर दिए हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे गाइज, और थोड़ा सा जो है मिक्स कर देंगे, इससे ये अच्छे से मसाले थोड़े से फूल जाएं। तो मसाले ऐड करते समय ध्यान रखिएगा ऑयल बिल्कुल भी गर्म ना हो। और अब हम इन सभी आंवलों को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे सारे गाइस ऐड कर दिए हैं। बहुत ही न्यू एंड टेस्टी रेसिपी है गाइस, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। अब आपको समझ आ गया होगा, यहाँ पे मैं अचार बना रही थी, बहुत ही न्यू तरीका है। इस तरह से बनाने से बिल्कुल ख़राब नहीं होता। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सभी मसाले अच्छे से कोट हो गए हैं। यहाँ पे अब मैं नमक भी ऐड कर दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच ऐड कर दिया है। आ, आप चाहे तो चेक करके भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक चम्मच और मैंने ऐड किया था। तो नमक चेक करके थोड़ा नमक ज़्यादा ही रहना चाहिए अचार वगैरह में। तो अच्छे से गाइस इसे मिक्स कर लेंगे। और बहुत ज़्यादा टेस्टी अचार ये बनता है, ख़राब नहीं होता है। और आप इसे किसी भी सूखे जार में रख सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं कितना ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है। सालों साल ये अचार ख़राब नहीं होगा गाइस। आप इसे जार में रख के, किसी सूखे जार में रख के आप इसे तीन चार दिन धूप दिखा सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी है, बहुत ही यूनिक तरीका है, बनाइए खाइए। तो ज़रूर से इस रेसिपी को बनाइएगा। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद। प्लीज़ चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी रेसिपी, यूनिक रेसिपी है, बनाइए, एंजॉय कीजिए। आपको मेरी वीडियो ज़रूर पसंद तो आई ही होगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you so much, bye guys, take care.